हैलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि Excel में बिलिंग का काम कैसे किया जाता है। अगर दोस्तों आप Excel में बिलिंग का काम करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आप भी दोस्तों Excel में कुछ इस प्रकार से बिलिंग का काम करना सीख जाएंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने Excel को ओपन किया और देख सकते हैं दोस्तों इसमें मैंने कुछ इस प्रकार से एक बिल का फॉर्मेट बनाया, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। और इसमें दोस्तों मैंने अपने प्रोडक्ट का देखिए एंट्री भी किया है। तो कुछ इसी टाइप से दोस्तों आप भी Excel के अंदर बिलिंग का काम करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप में आपको समझाता हूं कि आप कुछ इस प्रकार से ये सभी काम को Excel में कैसे कर सकते हैं। तो इसको दोस्तों सबसे पहले मैं क्लोज कर देता हूं। क्लोज करने के बाद दोस्तों मैं आपको शुरू से समझाता हूं ताकि दोस्तों आपको काम करने में कहीं पर भी दिक्कत ना हो। तो इसको दोस्तों यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद दोस्तों अपना मैं डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, डेस्कटॉप पर आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में ओपन कीजिए। चलिए मैं Excel को ओपन करता हूँ। मैं सर्च बार पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से देखिए मैं अपना Excel को ओपन कर लेता हूँ। जो भी Excel का वर्जन होगा आपके पास उसको ओपन कर लीजिए। Excel को ओपन करने के बाद दोस्तों हम इसी के अंदर अपना बिल एंट्री करना सीखेंगे। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले जब आपको Excel ओपन हो जाता है तो देखिए सबसे पहले हमको अपने पेज को सेट करना होता है। तो पेज को सेट करने के लिए दोस्तों आपको देखिए नीचे में कुछ ऑप्शन मिलता है, जैसा कि मैं आपको जूम कर कर दिखा देता हूं ताकि आपको समझ में आए। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, जब आप यहाँ पर नीचे आते हैं देखिए आपके यहाँ पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर तीन बटन मिलता है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, इसको बोलते हैं हम लोग नॉर्मल, इसको बोलते हैं हम लोग पेज लेआउट और इसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं पेज ब्रेक प्रीव्यू। तो दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर बीच का जो ऑप्शन मिल रहा है पेज लेआउट पर, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर पता चलेगा कि आपको दोस्तों यहाँ पर पेज बट जाएगा, यानी कि दोस्तों आपको पता चलेगा कि इसको एक पेज यहाँ पर देखिए दिखाई दे रहा है, इधर नीचे आएगा तो देखिए यहाँ पर अलग पेज हो जाता है, इधर देखिए अलग पेज हो, हो जाता है और इधर दोस्तों अलग पेज हो, हो जाता है। इससे क्या होता है दोस्तों कि आपको समझ में आ जाता है कि हमको किस एरिया के अंदर काम करना है। तो हमको दोस्तों यहाँ पर वन पेज के अंदर काम करना है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको पेज लेआउट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब चलिए यहाँ से मैं अपना बिलिंग का काम करना शुरू करता हूँ। तो बिलिंग का काम करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होता है, फॉर्मेट बनाना होता है। तो चलिए सबसे पहले आप सीख लेते हैं कि फॉर्मेट कैसे बनता है। तो थोड़ा सा मैं अपने पेज को जूम कर देता हूँ ताकि मैं यहाँ पर जो भी काम करूँ आपको दिखना चाहिए। तो देखिए दोस्तों फॉर्मेट बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, अपना जहां भी आप काम करेंगे वहां दोस्तों सबसे पहले उसका हेडिंग बनाना। जैसे कि आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो कंपनी का हेडिंग बनाइए, या फिर किसी शॉप में काम कर रहे हैं तो शॉप का हेडिंग बनाइए, या फिर किसी स्कूल या फिर कोचिंग संस्था में बिलिंग का काम कर रहे हैं तो दोस्तों उसका हेडिंग बनाना होगा।
तो हेडिंग बनाने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले जो जो यहाँ पर देखें शुरू में जो सेल आपको दिख रहा है इसको कुछ इस प्रकार से पूरे सेल को सिलेक्ट कर लीजिए, यानी कि एक पेज में जो भी सेल आपको दिखाई दे रहा है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों ऊपर में देखिए आपको होम टैब पर क्लिक कर कीजिएगा तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा मर्ज सेल का, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ जूम कर कर। देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा मर्ज सेल, इस पर सिंपल सा आपको अपने माउस से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या होता है कि देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर सेल बना हुआ था, देखिए यहाँ पर एक हो, हो चुका है, यानी कि ये मर्ज हो चुका है। मर्ज होने के बाद दोस्तों सिंपल सा आपको यहाँ पर हेडिंग बनाना है। तो चलिए यहाँ पर मैं हेडिंग बनाता हूँ अपना कंप्यूटर सेंटर का। तो इस प्रकार से मैं लिखता हूँ Aman Computer जोन मैंने लिखा। तो आप भी है दोस्तों जहाँ भी काम कीजिएगा उस हिसाब से आपको हेडिंग बनाना होगा। उसके बाद सेल नंबर टू पर मैं क्लिक करता हूँ, इसको भी इस प्रकार से सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको भी आपको मर्ज कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको अपना कंपनी का कॉन्टैक्ट नंबर लिख सकते हैं या फिर ईमेल आईडी लिख सकते हैं, जो भी आप लिखना चाहते हैं। चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आपने देखा है कि यहाँ पर मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर टाइप किया हूँ। कॉन्टैक्ट नंबर टाइप करने के बाद दोस्तों आप देखिए नीचे वाला तीन सेल पर भी इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए और इसको भी आपको मर्ज कर देना है। यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पर डिटेल को मेंशन करना है, यानी कि जो भी जहाँ भी आप काम कीजिएगा उसका contact number, address, email ID जो भी आप लिखना चाहते हैं उसको दोस्तों यहाँ पर लिखना होगा। तो चलिए इसको भी मैं यहाँ पर मर्ज कर दिया हूँ और यहाँ पर दोस्तों मैं टाइप कर देता हूँ एड्रेस। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने एड्रेस टाइप कर दिया, यानी कि सबसे पहले आपको हेडिंग बनाना है अपना नाम से, उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस। और दोस्तों आप चाहें तो अपने हिसाब से और भी डिटेल को ऐड कर सकते हैं। चलिए इतना मैं कर दिया हूँ। इतना करने के बाद दोस्तों सिंपल सा आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ए कर लेना। कंट्रोल प्लस जब आप ए करते हैं तो यह ऑल सिलेक्ट हो जा हो जाता है। ऑल सिलेक्ट होने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से कीजिएगा, देखिए यहाँ पर ऑल सिलेक्ट हो जाएगा। ऑल सिलेक्ट होने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर जो होम टैब में जो फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है फॉन्ट बॉक्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसमें दोस्तों जो भी आपको फॉन्ट अप्लाई करना है उस फॉन्ट को आप इसमें अप्लाई कर दीजिए, यानी कि जो भी आपको फॉन्ट पसंद आता है सिंपल सा उस फॉन्ट को यहाँ पर अप्लाई कर दिए। चलिए यहाँ से मैं एक फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ जो कि हमको बेहतर लगता है। तो चलिए यहाँ से मैं इस फॉन्ट को मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों सारा का साइज आप एक रखिए, यानी कि यहाँ से देखिए थोड़ा सा साइज इसका मैं बारह कर देता हूँ, यानी कि देखिए यहाँ ग्यारह था तो सारा का यहाँ पर साइज मैंने बारह कर दिया है। तो कुछ इस टाइप से इतना काम आपको करना होगा। इतना काम करने के बाद दोस्तों एक सेल को आप छोड़ दीजिए, उसके बाद आपको नीचे वाला सेल पर क्लिक करना है, इसको आप इस प्रकार से सिलेक्ट कीजिए, इसको भी आपको मर्ज करना है और यहाँ पर मैं लिखता हूँ इनवॉइस बिलिंग। जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर मैंने टाइप किया है इनवॉइस बिलिंग, तो आप यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बना सकते हैं। अब देखिए दोस्तों इतना काम जब आपका हो जाएगा तो थोड़ा सा हम इसको फॉर्मेटिंग भी कर, कर देते हैं ताकि दोस्तों मेरा जो बिल निकले प्रिंट आउट होकर तो थोड़ा सा बेहतर भी लगना चाहिए। तो जो मैंने हेडिंग बनाया उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। इसका दोस्तों जो फॉन्ट का साइज है इस प्रकार से मैं बढ़ा देता हूँ ताकि इसको थोड़ा सा इस प्रकार से यहाँ पर मैंने बढ़ाया है। बढ़ाने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से जो यहाँ पर मैंने इनवॉइस बिलिंग लिखा है इसको सिलेक्ट करता हूँ और इसका भी साइज दोस्तों कुछ इस प्रकार से मैं बढ़ा देता हूँ। अपने हिसाब से जितना भी आपको बेहतर लगे उस हिसाब से आप काम कीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और देखिए होम टैब के अंदर ही सारा ऑप्शन आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा ऑप्शन शेपिंग का। जैसा कि दोस्तों आप देखें, इसको हम लोग बोलते हैं फिल करें, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इससे क्या होता है कि आप अपने बॉक्स के अंदर कलर फिल कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों जिस कलर का आप यूज़ करना चाहते हो उस कलर को आप सिलेक्ट कर लीजिए और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टेक्स्ट कलर पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको मैं वाइट कर देता हूँ। वाइट करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर रेड के अंदर वाइट कितना बेहतर लग रहा है। उसके बाद सिंपल सा इसको भी सिलेक्ट करता हूँ, इसको भी इस प्रकार से कलर कर देता हूँ दोनों को। तो कुछ इस टाइप दोस्तों यहाँ पर मैंने फॉर्मेटिंग कर लिया है। उसके बाद दोस्तों एक सेल को आपको छोड़ देना, उसके बाद नीचे वाला सेल पर क्लिक करना है और यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ बिल नंबर। तो कुछ इस टाइप से आप सिंपल से आपको काम करते हुए चलना होगा। बिल नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ डेट। तो कुछ इस टाइप से मैंने डेट टाइप किया और इस एक सेल को मैं छोड़ देता हूँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों जो भी कस्टमर रहेंगे उनका नाम लिखने का बॉक्स में बनाता हूँ और यहाँ पर दोस्तों उनका मोबाइल नंबर लिखने का मैं बॉक्स बनाता हूँ। तो कुछ इस टाइप से आपको भी करना होगा। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं डिटेल दोस्तों ऐड आप अपने हिसाब से कीजिएगा, जो भी डिटेल आप ऐड करना चाहते हो उस डिटेल को आप ऐड कर दीजिएगा। अब देखिए दोस्तों जब इतना काम हो जाता है तो सिंपल सा आपको यहाँ पर एक सेल को छोड़ देना, उस पर इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से जैसे कि मैं टाइप करता हूँ सीरियल नंबर। अब देखिए यहाँ पर मैं अपना प्रोडक्ट का एंटर करना मैं स्टार्ट कर दूंगा, तो उसके लिए सबसे पहले आपको बॉक्स बनाना होगा। मैंने सीरियल नंबर टाइप किया, उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको वन टू थ्री यानी कि दोस्तों इस तीन सेल को आपको इस प्रकार से सिलेक्ट करना है और तीनों को आपको मर्ज कर देना है। मर्ज करने के बाद दोस्तों इसमें मैं लिखूंगा प्रोडक्ट नेम और ये दो, दो सेल को मैं सिलेक्ट करूँगा, इसको भी मर्ज कर दूंगा, इस, इसको इसमें मैं लिखूंगा पर रेट, इस ये दो सेल को मैं सिलेक्ट करूँगा, इसको भी मर्ज कर दूंगा, इस, इसमें मैं लिखूंगा यहाँ पर क्वांटिटी और इसको भी सिलेक्ट कर लूँगा, इसमें मैं लिखूंगा यहाँ पर अमाउंट। तो ये इस, इस प्रकार से दोस्तों आपको काम कर लेना है और सिंपल सा सभी बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ, आप देख लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर मैंने serial number, product name, पर रेट, क्वांटिटी और अमाउंट मैंने टाइप किया। तो सेम इसी प्रकार से दोस्तों आपको सभी को मर्ज कर देना है और टाइपिंग कर देना है। टाइप करने के बाद दोस्तों अब चलिए मैं अपना प्रोडक्ट का डिटेल लिखना मैं स्टार्ट करता हूँ। तो डिटेल को लिखने से पहले दोस्तों सबसे पहले आपको सीरियल नंबर पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले तो वन टाइप कीजिए, उसके बाद इंटर बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद टू टाइप कीजिए और टाइप करने के बाद दोस्तों दोनों को एक साथ सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको पकड़िए और नीचे की ओर इस प्रकार से ड्रैग कर दिया। ड्रैग करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक सीरियल नंबर ले लेता है। तो जितना आप चाहते हैं सीरियल नंबर को ऐड कराना आप ऐड करा लीजिए। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर प्रोडक्ट नेम का कॉलम बना हुआ है उसको दोस्तों कुछ इस प्रकार से सभी को सिलेक्ट कर लीजिए। इस प्रकार से सिलेक्ट करने के बाद आपको दोबारा से वहीं पर जाना। होम टैब में जो यहाँ पर मर्ज सेल का ऑप्शन मिलता था, इसमें दोस्तों आपको एक बटन मिलेगा। चलिए मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिखना भी चाहिए। देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बटन में इस पर आपको क्लिक कीजिएगा तो इसमें दोस्तों आपको मिलेगा मर्ज अक्रॉस का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या होता है कि ये सेल अलग अलग मर्ज हो जाता है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं ये सेल अलग हो गया, ये सेल अलग हो गया, ये सेल अलग हो गया। तो सभी में मैं क्या करता हूँ, सभी को इस प्रकार से सिलेक्ट करता हूँ और सभी में आपको मर्ज अक्रॉस पर क्लिक कर देना है। तो ये सभी सेल आपको अलग अलग मर्ज हो जाता है। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आपको काम करना होगा। तो चलिए यहाँ से मैं फटाफट जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। तो सेम इसी प्रकार से दोस्तों आपको करना होगा। एक बार दोस्तों आपको बिलिंग का फॉर्मेट बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन एक बार जब आपका बन जाएगा तो आपको दोस्तों सिर्फ एंट्री करना होगा और आप अपना प्रिंट आउट निकाल कर अपने कस्टमर को देते रहिएगा। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा आपको शुरू में टाइम लगेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोडक्ट लिख देना है, उसके बाद रेट, उसके बाद क्वांटिटी, उसके बाद अमाउंट। तो सभी में दोस्तों आपको अपने हिसाब से टाइप कर देना है। जो भी आप जहाँ भी काम कीजिएगा, जिस शॉप में काम किया या फिर जिस कंपनी में आप काम कीजिएगा, उसमें दोस्तों जो भी प्रोडक्ट रहेगा उसका नाम लिखिएगा, पर रेट लिखिएगा, क्वांटिटी लिखिएगा। उसके बाद दोस्तों आगे का स्टेप में इसमें मैं अमाउंट में मैं फार्मूला लगाऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये तीनों में यहाँ पर फिल कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं फार्मूला के अनुसार यहाँ पर मेरा काम करेगा। तो चलिए यहाँ पर मैं फटाफट जल्दी से कर लेता हूँ। सेम इसी प्रकार से आपको भी करना होगा। जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर मैंने प्रोडक्ट का नाम, पर रेट और क्वांटिटी मैंने टाइप कर लिया। तो सेम इसी प्रकार से दोस्तों आपको भी टाइपिंग करना होगा। अब देखिए दोस्तों जब आप टाइप कर लेते हैं तो यहाँ से देखिए आपको फार्मूला के अनुसार काम करना होगा। तो क्वांटिटी वाले सेल पर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अमाउंट वाले सेल पर क्लिक कीजिए और दोस्तों सबसे पहले आपको बराबर का निशान लगाना है, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पर फार्मूला यूज करेंगे तो सबसे पहले आपको बराबर का निशान लगाना है। उसके बाद दोस्तों आपको रेट को सिलेक्ट करना है, यानी कि दोस्तों ये जो यहाँ पर माउस का रेट है यहाँ पर देखिए डेढ़ सौ रुपया, तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों इंटू का निशान देना है, यानी कि गुना का निशान देना है। उसके बाद जो क्वान्टिटी रहेगा उसको सिलेक्ट कीजिए और अपने कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई होकर देखिए आपको यहाँ पर रिजल्ट आपका दे दिया है, यानी कि जो भी इस अमाउंट होगा टोटल क्वांटिटी के हिसाब से देखिए यहाँ पर बता चुका है। उसके बाद इसको सिलेक्ट कीजिए और इसको पकड़िए और नीचे की ओर ड्रैग कर दीजिए। ड्रैग करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर क्वांटिटी के हिसाब से सारा यहाँ पर रेट मेरा आ चुका है। अब देखिए दोस्तों जब इतना काम आप कर लेते हैं तो आप चाहें दोस्तों तो थोड़ा बहुत अपने हिसाब से यहाँ पर फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं सभी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों सभी को यहाँ पर देखिए पैराग्राफ में जाकर यहाँ पर बीच का सेंटर में अलाइन कर देता हूँ। और दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इसका जो फॉन्ट रहे कुछ अलग रहे, तो जिस फॉन्ट का आप इस्तेमाल करना चाहते हैं सिंपल सा उस फॉन्ट को आप इसमें अप्लाई कर दे। चलिए यहाँ से मैं कुछ एक बेहतर फॉन्ट मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। कुछ इस टाइप से दोस्तों आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना। चलिए थोड़ा बहुत मैं आपको यहाँ पर नीचे आइएगा तो देखिए इसमें बहुत प्रकार का फॉन्ट मिलेगा। तो जो भी फॉन्ट का आप इस्तेमाल करना चाहते हैं उस फॉन्ट को आप सिलेक्ट सिलेक्ट कर लीजिए। चलिए यहाँ से मैं इस फॉन्ट को मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों सिंपल सा इसको सिलेक्ट कीजिए ऊपर वाले हेडिंग को, और इसमें भी आपको यही कलर को फिल कर देना है, यानी कि रेड और वाइट को फिल कर देना है। अब देखिए दोस्तों जब आपका इतना काम हो जाता है तो देखिए यहाँ पर आपको अब अपना सारा जो भी अमाउंट रहेगा जीएसटी कर कर मैं यहाँ पर ग्रैंड टोटल में निकालूंगा। तो इस प्रकार से तीन सेल को सिलेक्ट करता हूँ मैं और इसको मैं मर्ज अक्रॉस कर देता हूँ, और इसमें भी तीन सेल को मैं सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ भी मैं मर्ज अक्रॉस कर देता हूँ। कुछ इस टाइप से आपको कर लेना। चलिए यहाँ से मैं मर्ज अक्रॉस पर क्लिक करता हूँ तो कुछ इस टाइप से करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं लिखता हूँ, सबसे पहले मैं टाइप कर देता हूँ टोटल।
उसके बाद इंटर बटन को प्रेस कर, उसके बाद जितना भी आप जीएसटी प्रोडक्ट पर लगाना चाहते हैं तो चलिए यहाँ पर मैं पंद्रह परसेंट जी में लिख देता हूँ। और अब देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर तीन कॉलम बनाया है, टोटल का, जीएसटी का और यहाँ पर मैंने ग्रैंड टोटल का बनाया। तो सेम इसी प्रकार से आपको भी काम करना होगा। चलिए यहाँ पर मैं टी कैपिटल में लिख देता हूँ इस प्रकार से जीएसटी। और उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से सिलेक्ट कीजिए। आप चाहते हैं तो यहाँ भी उस फ़ॉन्ट को भी अप्लाई कर सकते हैं जिस फ़ॉन्ट में आप इसको टाइपिंग कराना चाहते हैं। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आप कर लीजिए। या फिर दोस्तों आप क्या कीजिए, इस, इसको सिलेक्ट कीजिए और देखिए यहाँ पर फॉर्मेट पेंटर का ऑप्शन मिलता है, इसको सिलेक्ट कीजिए और इस प्रकार से इसको यहाँ पर प्रेस कर दीजिए, यानी कि सिलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर वही फॉन्ट अप्लाई हो जाता है और सेंटर भी यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से दोस्तों दो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी यहाँ पर मेरा अमाउंट आया है सभी को यहाँ पर मैं जोड़ूंगा। तो जोड़ने के लिए दोस्तों सिंपल सा आपको क्या करना होगा, अपने कीबोर्ड से अल्ट प्लस बराबर बटन को प्रेस कीजिए, यानी कि अल्ट प्लस बराबर बटन को प्रेस कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक सम का फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, यानी कि जोड़ का फॉर्मूला लग जाता है। इंटर कीजिएगा, ये सभी को यहाँ पर जोड़ कर आपको रिजल्ट दे देगा। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे जीएसटी वाले पर, इस यहाँ पर दोस्तों मैं इंटू करूँगा, सबसे पहले बराबर का निशान दूंगा। उसके बाद दोस्तों टोटल अमाउंट को सिलेक्ट करूंगा, उसके बाद इंटू करूंगा कितना परसेंट जीएसटी कर रहा था पंद्रह परसेंट। उसके बाद मैं भागा का निशान दूंगा और हंड्रेड से इसको दोस्तों मल्टीप्लाई भागा कर कर इंटर कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर जीएसटी जो भी आएगा यहाँ पर बता बता दिया है। उसके बाद यहाँ भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले बराबर का निशान देंगे और जो टोटल आया था उसको सिलेक्ट करूँगा, प्लस दूंगा और जो यहाँ पर जीएसटी लगा उसको भी सिलेक्ट करूँगा और इंटर कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर ग्रैंड टोटल मेरा बता चुका है। तो कुछ इसी टाइप से दोस्तों आप Excel में बिलिंग का काम कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों कुछ इस टाइप से करने के बाद अब आप क्या कीजिए, थोड़ा बहुत और फॉर्मेटिंग कर लीजिए। तो इस प्रकार से सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों होम टैब के अंदर एक ऑप्शन आपको मिलेगा, चलिए मैं दिखा दूँ बॉर्डर का, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आउटसाइड बॉर्डर पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पर बॉर्डर अप्लाई हो जाता है। बॉर्डर अप्लाई होने के बाद दोस्तों इसमें भी क्या कीजिए, आप आउटसाइड बॉर्डर को अप्लाई कर दीजिए। इसको भी इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ भी आप आउटसाइड बॉर्डर का अप्लाई कर दीजिए और इसको भी इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक कर कर यहाँ पर आपको ऑल बॉर्डर को सिलेक्ट कर देना है। इसको भी सिलेक्ट कीजिए। यहाँ भी दोस्तों आपको ऑल बॉर्डर को सिलेक्ट कर देना है। तो कुछ इस टाइप से आपको करना होगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जब आपको बिलिंग बिल नंबर लिखने का रहेगा, नाम लिखने का रहेगा या फिर डेट लिखने का रहेगा तो आप किस प्रकार से लिखेगा, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इस प्रकार से आप सेल को सिलेक्ट कर लीजिए, दो सेल या फिर तीन सेल जितना भी चाहते हैं इसको आप मर्ज कर दीजिए। मर्ज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लेफ्ट सेंटर को इस प्रकार से क्लिक कर देना है और इस नेम वाले बॉक्स को इस प्रकार से मैं पूरे को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसको भी मर्ज कर देता हूँ और लेफ्ट वाले सेंटर को यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर देखिए डेट वाले इस प्र, इस प्रकार से दो सेल को मैं सिलेक्ट करता हूँ या फिर कुल पूरा को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं मर्ज कर कर यहाँ से लेफ्ट एंगल कर देता हूँ।
और यहाँ भी मोबाइल वाले बॉक्स को इस प्रकार से सिलेक्ट करता हूँ और इसको भी हम यहाँ से मर्ज ही कर देते हैं और लेफ्ट एंगल को सिलेक्ट कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि बिल नंबर लिखें तो डबल क्लिक कीजिए, जो भी आप लिखना चाहते हैं बिल नंबर टाइप कर दीजिए। कस्टमर का नाम लिखना है तो इस प्रकार से डबल क्लिक कीजिए, जो भी आप कस्टमर प्रोडक्ट ले रहे हैं उनका दोस्तों इस प्रकार से आप नाम टाइप कीजिए। डेट टाइप करना है इस प्रकार से सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पर मैं अपना जो डेट का यह बिल कट रहेगा उसको दोस्तों यहाँ पर डेट देता हूँ और जो भी यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा इस प्रकार से आप टाइप कर दीजिए। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आप Excel में बिलिंग का काम कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आप नीचे जब आते हैं तो आप चाहें दोस्तों तो यहाँ पर अमाउंट इन वर्ड भी लिख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ amount in word. Amount in word type करने के बाद दोस्तों इसको इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आप मर्ज कर दीजिए, सेंटर लेफ्ट कर दीजिए और वही कलर आप दोनों को फिल कर दिए। चलिए यहाँ पर मैं कलर को फिल कर दिया हूँ। तो यहाँ पर देखिए अमाउंट इन वर्ड में भी आप टाइप कीजिएगा। दोस्तों इसको सिलेक्ट कीजिए और इसमें भी आपको यहाँ पर आउट साइड बॉर्डर का यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। करने के बाद दोस्तों फॉन्ट पर क्लिक कीजिए। फॉन्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ अलग फॉन्ट आप, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अलग फॉन्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप चाहें तो साइन का भी बॉक्स बना सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आप Excel में बिलिंग का काम कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, जब आपका बिलिंग एंट्री यहाँ पर हो जाता है तो आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस पी कीजिएगा। कंट्रोल प्लस पी करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं प्रीव्यू पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा जो बिल का प्रीव्यू है जब ये प्रिंट आउट होकर निकलेगा तो कुछ इस टाइप से निकलेगा, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। तो इस प्रकार से आप Excel में बिलिंग का काम करना सीख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आपने देखा कि कुछ इस टाइप से तो आपने बिलिंग का काम करना सीखा, लेकिन दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि यहाँ पर देखिए जो भी प्रोडक्ट लिखा हुआ है यह सारा प्रोडक्ट तो हर कस्टमर नहीं लेगा। जैसे कि मान लीजिए कोई कस्टमर आपके पास आता है और दोस्तों वह कहता है कि हमको सिर्फ माउस, कीबोर्ड, एसएसडी और सीपीयू चाहिए, बाकी ये सभी प्रोडक्ट हमको नहीं चाहिए। तो उसके लिए दोस्तों सिंपल सा इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिए और अपने कीबोर्ड से डिलीट बटन को प्रेस कीजिए। डिलीट बटन को प्रेस कीजिएगा तो देखिए यहाँ पर डिलीट हो जाता है। इस प्रकार से सिलेक्ट कीजिए और इसको भी दोस्तों डिलीट बटन को आप प्रेस कर दीजिए। डिलीट बटन को प्रेस कीजिए तो देखिए यहाँ पर भी डिलीट हो जाता है। और जो भी यहाँ पर देखिए रहेगा दोस्तों सेम इस प्रकार से उसी का फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई होगा, यानी कि जो भी यहाँ पर रहेगा आपका आपका प्रोडक्ट सिलेक्ट रेट रहेगा सिलेक्ट, उसी का दोस्तों यहाँ पर फार्मूला अप्लाई कर कर आपको देगा। यानी कि दोस्तों आप ऑटोमेटिक आप काम कर सकते हैं। जैसे कि कोई कस्टमर आता है उसको दोस्तों सीपीयू भी चाहिए तो इस प्रकार क्लिक कीजिए, कितना रेट है वो दोस्तों आप यहाँ सिंपल से यहाँ पर टाइप कर दीजिए और क्वांटिटी क्या है इस प्रकार से यहाँ पर टूल जैसे मैं लिखता हूँ, एंटर बटन को प्रेस करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक लग चुका है, जीएसटी कर चुका है, टोटल अमाउंट आ चुका है और ग्रैंड टोटल भी आ चुका है। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आप अलग अलग कस्टमर को अलग अलग bill Entry कर कर दे सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आप Excel में बिलिंग का काम कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों इतना काम जब आपका हो जाता है तो इसको आप सेव भी कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों जब आपका नेक्स्ट डे आए तो आप इसी पर काम कर सके। तो सेव करने, करने के लिए आपको ऑफिस बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सेव एज पर क्लिक कीजिए और जहाँ भी है इसको आप सेव करना चाहते हैं अपने लोकेशन को सिलेक्ट कीजिए और सिंपल सा कोई सा नाम आप दे दीजिए जो भी आप देना चाहते हैं और इसको सेव कर दीजिए। तो यह आपके कंप्यूटर में सेव हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर सेव होने के बाद जब भी आप बिलिंग का काम करना चाहते हैं उसको ओपन कीजिए उस फाइल को और दोस्तों यहाँ से आप काम कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा कुछ इस टाइप से आप Excel में बिलिंग का काम कर सकते हैं। तो अगर जो आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि हम कंप्यूटर से इस प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।